राधे राधे। सब्सक्राइब कीजिए सुनीता खोखर चैनल को, बेल आइकन दबाइए, कान्हा जी की वीडियो की नोटिफिकेशन पाइए।
राधे राधे Sunita Knitting में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम इस तरीके की डोरी बनाना सीखेंगे जो कि आपके किसी बच्चे के पोंचू के अंदर यूज़ करना हो या आप किसी जराब के अंदर या टोपी के अंदर आप कहीं भी इसको यूज़ कर सकते हैं या कोई पर्स के अंदर यूज़ कर सकते हैं। बनानी बहुत ही आसान है, बहुत जल्दी बन जाती है। तो ये देखिए इस तरीके की हमने एक लंबी डोरी बना के तैयार की है। तो आप कितनी भी बड़ी इस डोरी को बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो ये हमने क्रोशिया से बनाई है। ये देखिए हमने ये क्रोशिया लिया है और हमने इस ऊन के साथ में इसको बनाया है। तो आप किसी भी कलर की और कैसे भी आप, मैं इसको ये जैसे मल्टी कलर की ऊन मैंने इस्तेमाल किया है, इसको हम जो है ऐसे प्लेन ऊन से बनाएंगे और इसको दो रंग की कैसे बनाएंगे वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो ये जो है मेरा क्रोशिया नौ नंबर का है और ये देखिए मोटी ऊन को या अगर आप किसी धागे का बनाते हो तो आप जो है उसके हिसाब से जो आपको क्रोशिया लेना है। तो देखिए इस डोरी को कितना लंबा बनाना है और किस हिसाब से बनाना है ये भी हम जान लेते हैं। मान लीजिए जो हमने ये डोरी बनाई है, इतना हमें डोरी बनाना है, जितना भी मतलब हमें लंबा डोरी बनाना है। मान लीजिए हमें इतना डोरी बनाना है तो ऊन हमें इतना पहले एक बार नाप लेना है, जितना भी मान लीजिए चार इंच पाँच इंच जितना भी आपको, जैसे डोरी तो लंबी बनेगी, मैं आपको सिर्फ आइडिया दे रही हूँ। मान लीजिए हमने इतना डोरी बनाना है तो ऊन को हम किनारे से लेके ऐसे नाप लेंगे और यहाँ पर ऊन को पकड़ लेंगे कि हमें इतना डोरी जो है बनाना है। तो इसका तीन गुना हम ले लेंगे, एक हिस्सा ले लिया, ऐसे हमने ये देखिए दूसरा हिस्सा ले लिया और एक बार और हम इसको नाप लेते हैं। ये देखिए तीन, तो तीन बार हमने इतना ही ऊन का लंबाई ले लिया। यहाँ से हम ऊन को निशान लगा लेंगे तो इतना ऊन हमने ले लिया है और यहाँ से हमारी जो है डोरी बननी शुरू होएगी। तो यहाँ पर एक नोट बांध लेंगे हम इस तरीके से। तो यहाँ से हमारी डोरी जो है शुरू होएगी। तो ये लंबे वाला जो तीन गुना हमने लिया है नीचे की तरफ हमने रख लिया है और ये जो हमारा ऊपर का धागा इस तरीके से ले लिया है। तो डोरी हमारी एक तीन गुना इसका इतना हिस्सा हमारा डोरी बनके तैयार होएगी। तो ये देखिए बनाना कैसे, पहले हम एक चेन ले लेंगे, ये हमने एक चेन ले लिया। अब हमें ये जो नीचे वाला धागा है इसको क्रोशिया से देखिए इस तरीके से हमने क्रोशिया रखा है, इसको ऊपर की तरफ से ऐसे ले जाना है और ये जो ऊपर वाला धागा जो हमने उंगली में लगाया हुआ है इससे हम दो का एक कर देंगे, यानी कि सिंगल क्रोशिया। ये देखिए फिर इस ऊन को इसके ऊपर से घुमाना है और फिर ये ऊपर वाली ऊन से दो का एक। तो इस तरीके से हम बार बार बस रिपीट करते जाना है और हमारी जो है डोरी बननी शुरू हो जाएगी। देखिए जब आपका हाथ बैठ जाएगा तो बहुत इजी आप इस तरीके से बनाएँगे और बहुत जल्दी ये डोरी बन जाती है। देखिए, जैसे हम चेन स्टिच से एक लंबी डोरी बनाते हैं वो थोड़ी पतली बनती है और ज़्यादा अच्छी नहीं लगती है। ये ज़रा आपकी जैसे पौंचू के लिए हमें मोटी डोरी चाहिए होती है तो थोड़ा सा बड़े बच्चे के लिए या बड़े बच्चों की जराब में डालना है, तो छोटे बच्चे में तो चेन स्टिच की एक लंबी डोरी चल जाती है, इसके लिए हम इस तरीके की डोरी हम बनाएंगे। तो ये देखिए आराम से इसको ऐसे किया, ऐसे घुमाया धागे को, ऐसे दो का एक किया। ये नहीं कि आप इस, इस धागे को ऐसे नहीं लेना, अगर ऐसे लेंगे तो आपकी डोरी ख़राब हो जाएगी। आपको अपने आगे की तरफ से इस तरीके से ले जाना है और ऊपर से ये देखिए ऐसे किया और ऊपर से धागा लेके दो का एक, फिर इस तरीके से किया, फिर ऊपर से धागा लिया ऐसे। तो जब आपका हाथ बैठ जाएगा तो आप, आपका हाथ ऑटोमेटिक ऐसे जल्दी जल्दी चलने लग जाएगा। देखिए जब हम शुरू में थोड़ा सा हमें धीरे चलेगा, फिर हमारा हाथ जो है ठीक चलेगा, तो फिर ये बहुत जल्दी जो है डोरी बनके तैयार हो जाती है। देखिए देखिए हमारा धागा ख़त्म हो गया। थोड़ा सा हमने ये देखिए इसमें ढाई मतलब कि हिस्सा लगा है, थोड़ा सा हमारा ये हमने छोड़ देना है। ये देखिए हमारी चेन इतना डोरी हमारी बन गई है, थोड़ा सा हमें चाहिए भी। ये देखिए जितना हम इसको इस तरीके से बना लेंगे, या थोड़ा सा आप थोड़ा सा एक्स्ट्रा और ले सकते हैं। ये देखिए ऐसे घुमाया और ये, ये देखिए अपने आप ही क्रोशिया ऐसे घूम रहा है। ये हमने नीचे वाला भी धागा अंगूठे से पकड़ लिया है, तो ये देखिए इस तरीके से हम बना रहे हैं। तो ये हमारा बंद हो गया यहाँ पर, जितना हमें डोरी चाहिए थी ये देखिए हमारी डोरी बनके तैयार हो गई है। और ऐसे ही जितनी भी लंबी आपको डोरी चाहिए तो आपको इसका तीन गुना लेना है। तो ये देखिए हमारा धागा इतना बचा है, तो आप इस तरीके से जो है डोरी बना सकते हैं। इसको अगर हमें दो कलर की बनानी है तो कैसे बनानी है? अगर हमें दो कलर की डोरी बनानी है तो इसमें हमने नाप नहीं लेना, हमें दो कलर की ऊन को लेकर आपस में जोड़ देना है। ये देखिए तो दो हिस्से अपने आप हो जाएंगे। ये देखिए दो कलर की ऊन ली हमने और इस तरीके से हमने इन दोनों को आपस में बांध दिया, तो ये हमारा किनारा हो गया। और एक ऊन, ये देखिए एक ऊन को अपने ऊपर ऐसे, और यहाँ से हम शुरू कर देंगे अपनी डोरी बनाना। तो पहले हम इसी एक चेन बना लेते हैं। ये देखिए या आप इसी तरीके से ऐसे करके एक चेन बना लीजिए। ये देखिए, यहाँ से हमने शुरू करना है और फिर से सेम रिपीट करना जैसे अभी हमने किया था। इस नीचे वाले धागे को ऐसे घुमाया और ऊपर वाले धागे को, तो इसी तरीके से हम नीचे वाले धागे को ऐसे घुमाया, ऊपर का दो का एक, तो ये हमारी दो कलर की जो है डोरी बनके तैयार हो जाएगी। ये देखिए, इसे घुमाया और ये, तो इसमें दोनों शेड आ जाएंगे आपके। तो बहुत इजी है, बहुत जल्दी इसमें हाथ चलता है। डोरियाँ और भी बहुत तरीके से बनाई जाती है, लेकिन ये सबसे इजी है। ये देखिए, तो ये हमारी जो है दो शेड की इस तरीके से आएगी। ये देखिए, यहाँ से ऐसे आएगी, एक धार ही साथ साथ चलेगी। ये देखिए यहाँ से, तो ये हमारी दो कलर की ऐसे डोरी बनेगी। तो आप देख लीजिए आपको कैसी अच्छी लगती है दो कलर की, एक कलर की, तो आप उसी हिसाब से ये डोरी बना सकते हैं। और इस डोरी को यहाँ से बंद कैसे करेंगे, तो यहाँ से हम सुई से बंद कर सकते हैं, या आप यहाँ पर जैसे लटकन लगानी है तो यहाँ पर इसी तरीके से इसको रफ छोड़ दीजिए, बाद में इसको फिनिश कर लीजिए। तो इसको हम इसी तरीके से कैंची से काट देंगे। ये दोनों धागे हम ये देखिए इस तरीके से, और इन दोनों को ये देखिए इस तरीके से पक्का कर देंगे। तो यहाँ पर आपको कोई लटकन लगानी है तो वो लगा सकते हैं। जैसे कि मैंने इसमें आपको ये नाप के बताया कि तीन गुना धागा लेके आपको बनाना है। अगर आपके पास एक गोला है, यानी कि आपके पास ऊन का एक ही कलर का एक ही गोला और उससे डोरी बनानी, जब आपको ये नापना पड़ेगा। अगर आपके पास एक ही कलर के दो गोले हैं तो आप इसी तरीके से दोनों गोले का जो किनारा बांध दीजिए, तो आपको नापने की ज़रूरत नहीं। जब आपकी डोरी की लंबाई बर मतलब कि जितनी आपको चाहिए उतनी हो जाए तो उसके बाद आप धागा कट कर सकते हैं। तो ये देखिए हमने दो तरह की इस तरीके से डोरी बनाना सीखा है। ये थोड़ा पतला ऊन था हमारा, ये थोड़ा मोटा था। तो ये देखिए इस तरीके से दोनों ऊनों में फ़र्क आया है। तो ये देखिए हमने डोरी बनाना सीखी है। इस डोरी पर इस तरीके से आप जो है पम पम लगा सकते हैं, या इस तरीके से फुंदन लटका सकते हैं, या कोई मोती लटका सकते हैं। जैसे भी डोरी को आप किनारे पर जो है इसको इस तरीके से सजा सकते हैं। और अपने पौंचों में लगाना हो, बच्चे की सॉक्स में लगाना हो, तो ये जो फुंदन लगाते हैं ये पौंचों में बड़ा लगता है, और जो हम जराब वगैरह बनाते हैं बच्चे की उसमें छोटा लगता है। ये चीज़ का आपको बस ध्यान रखना है। तो आप इस तरीके से इसको डोरी को बना सकते हैं, जो देखने में बहुत ही अच्छी लगती है। ज़्यादातर हम सिंपल डोरी हम बनाते हैं बच्चे के, उसमें इस तरीके से चेन के साथ में बना देते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से सिर्फ चेन चेन बना देते हैं। तो ये थोड़ी सी बच्चे की सॉक्स में तो अच्छी लगती है, लेकिन ये बहुत पतली होती है। तो पौंचों में बनाना हो या किसी बड़े बच्चे के पोंचू में बनाना तो आप इस तरीके की डोरी बना सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और आगे भी इसी तरीके की आपको वीडियो मिलती रहेंगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। राधे राधे।